Hi friends, आज की वीडियो में मैं रिव्यू करूंगा Netflix पर रिलीज हुई फिल्म Fear Street Part 2 को। Fear Street Part 2 1978 ये एक हॉरर मिस्ट्री थ्रिलर फिल्म है जिसे डायरेक्ट किया है ले जैनियक ने। तो वहीं फिल्म की कास्ट में है Sadie Sink, Ryan Simpkins, Emily Rudd and Micab Lee. तो फ्रेंड्स, कहानी कंटिन्यू है जहां जॉर्ज और डीना आ पहुंचे हैं सी बर्मन के पास, यही जानने के लिए कि आखिर सैम को कैसे ठीक किया जा सकता है और 1978 में सिटी साइड के कैंप विग में उस दिन आखिर हुआ क्या था। तो क्या डीना को उसके सभी सवालों के जवाब मिलते हैं या नहीं, और क्या है 1978 के कैंपिंग के पीछे की कहानी, वही जानने के लिए आपको देखनी होगी इस ट्रिलॉजी की second film Fear Street Part 2 1978। तो फ्रेंड्स, इस फिल्म के फर्स्ट पार्ट को देखने के बाद फैंस इसके सेकंड पार्ट का काफ़ी बेसब्री से वेट कर रहे हैं, जिनमें मैं भी शामिल हूँ। रीज़न है अपने जॉनरा में फिल्म का काफ़ी ज़्यादा बेस्ट होना, जिसको अडेप्ट किया गया है R.L. Stine की सेम नेम की बुक से, जिसकी अडेप्टेशन बहुत नहीं बल्कि काफ़ी अच्छे से की गई है। पर ये हो गई फर्स्ट पार्ट की बात, और अब बात कर लेते हैं सेकंड पार्ट की, जो फर्स्ट पार्ट के लेवल का है या नहीं, और क्या फैंस को इतनी उम्मीदें इस फिल्म से लगानी भी चाहिए या नहीं। तो फ्रेंड्स, बिना घुमाए फिराए सीधे सीधे कहूँ तो Fear Street Part 2 को फर्स्ट पार्ट के लेवल का नहीं बल्कि उससे भी काफी ज्यादा बढ़िया बनाया गया है, या फिर कहूँ काफी ज्यादा बेस्ट। It means ये एक परफेक्ट Horror Slasher Film है, जो कहीं ना कहीं हमें यही बताती है कि आज के वक्त में अगर कोई Horror Slasher Film बनती है तो वो इसी तरीके की होनी चाहिए, काफी ज्यादा बढ़िया, जिसकी कहानी और प्रेजेंटेशन दोनों ही काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है, जिसकी कंटिन्यूएशन फर्स्ट पार्ट से ही की गई है, वो भी अगेन काफी अच्छे से। तो वही जिगी और सिंडी दोनों ही सिस्टर्स को लेकर जो नई कहानी हमें सेकंड पार्ट में देखने मिली है वो भी बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग है, जिसके चलते स्टार्ट टू एंड तक हम फिल्म से पूरी तरीके से कनेक्ट रहते हैं, जिसका एंड अगेन हमें एक काफी अच्छे क्लिफ हैंगर पर छोड़ देता है, जिसके लिए देखना होगा इसके थर्ड पार्ट को, जिसमें अभी टाइम है। इसलिए फिलहाल बात कर लेते हैं Fear Street Part 2 की, जो मेरी नजर में इस साल की एक Best Horror Slasher Film है। और अब बात कर लेते हैं डायरेक्शन की, जो नो डाउट फिल्म का काफी ज्यादा बढ़िया है, जिसका क्रेडिट ऑब्वियसली फिल्म के डायरेक्टर ले जैनियक को जाता है, जिन्होंने इस ट्रिलॉजी की एक और काफी अच्छी फिल्म बनाकर फैंस को दी है, जिसमें इस बार ब्रूटल मर्डर्स का लेवल काफी ज्यादा है, जिसके चलते ये फिल्म फैमिली के साथ देखने जैसी बिल्कुल भी नहीं। बाकी हॉरर भी बढ़िया है, क्योंकि फिल्म का हर एक हॉरर सीन हमें बहुत ही ज्यादा थ्रिल करता है, जिसे देखते वक्त हमें ये नहीं पता होता कि अगले ही सीन में कौन सा कैरेक्टर मारा जाएगा, क्योंकि फर्स्ट पार्ट की तरह ये फिल्म बिल्कुल भी प्रेडिक्टेबल नहीं है। तो वही बात करूँ फिल्म के एक और प्लस पॉइंट की, तो वो है डेवलपमेंट, जो पिछले पार्ट के मुकाबले कैरेक्टर्स की बहुत ही अच्छे से की गई है, जिसके चलते सभी कैरेक्टर्स को आप काफी अच्छे से समझ पाओगे और उनसे कनेक्ट भी हो पाओगे, जिसमें सिंडी और जिगी दोनों ही कैरेक्टर्स आपको पसंद आएंगे, जिनकी वजह से ही कहीं ना कहीं हम स्टार्ट टू एंड तक फिल्म से कनेक्ट रहते हैं। तो वहीं एलिस के कैरेक्टर की डेवलपमेंट भी अच्छी है और बाकी कैरेक्टर्स की भी।
और अब बात कर लेते हैं एक्टिंग की, जिसमें किसी की एक्टिंग आपको सबसे ज़्यादा पसंद आएगी तो वो है सिंडी का रोल प्ले कर रही एक्ट्रेस एमिली रूट और जी की बनी सेडी सिंह, जिनकी एक्टिंग लाजवाब है, बिल्कुल उनके कैरेक्टर्स की तरह ही। बाकी रायन सिम्पकिंस की एक्टिंग भी अच्छी है और टॉमी बने एक्टर मकैब सिल्की भी। और अब बात कर लेते हैं बाकी चीज़ों की, जैसे बीजीएम जो इस बार भी अच्छा है, पर वहीं पेसिंग को लेकर फैंस की कंप्लेंट रहेगी, जिसे कैरेक्टर डेवलपमेंट के हिसाब से देखा जाए तो फिल्म की पेसिंग भी अच्छी है और फिल्म की एडिटिंग भी। तो ओवरऑल मेरी नज़र में fear street part 2 first part से काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, जिसे आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करना चाहिए, जिसे ध्यान में रखकर ही मैं इस फिल्म को दूंगा 4 स्टार्स। तो फ्रेंड्स, ये था Fear Street Part 2 को लेकर मेरा रिव्यू। पर अगर आपने ये फिल्म पहले से ही देख रखी है तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना आपको ये फिल्म कैसी लगी। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और एक बेल आइकन आएगा उसको भी दबा देना, ताकि मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। See you in the next video, bye.